नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी एक भावनात्मक कहानी है। पूस माह की ठिठुरती रात में मुनिया अपने सिर और मुँह को शॉल से ढके दबे पाँव घर से निकलती है। उसका पति दिहाड़ी मजदूर जो ठहरा, सो राम जी मेहनत कश काम से थक कर दारू पीकर बेसुध सोया पड़ा है। जल्दी से तेज कदम डग भरते हुए गेहूँ के खेत में मनोहर से मिलने जाती है मुनिया। मनोहर भी अपनी मुनिया का बेसब्री से प्रतीक्षा कर रहा था। ए मनोहर, अब तेरे बिन नहीं रहा जाता है। माँ बाबा ज़बरदस्ती इस पियक्कड़ के गले बाँध दिए। काम करके आता है, खा पी के दारू पी के सो जाता है। तू बता, मेरे साथ ब्याह करेगा? ऐसे ही बरगला तो नहीं रहा? काहे नहीं करेंगे? तुमसे प्रेम करते हैं मुनिया। तू कहकर तो देख, छाती चीर के दिखा देंगे अपना। यह सुनते ही मुनिया का दिल बाग बाग हो जाता है और वो मनोहर के गले लग जाती है। उसकी मज़बूत बाहु पाश में जकड़ जाती है मुनिया। एक महीने के बाद मनोहर अपने दोस्त से खबर कराता है कि शहर में एक किराए का घर ले रखा है, वहीं पे काम भी करेगा, इसलिए तुम अपना गहना पैसा को सब खर्च वगैरह लेके चलना। हम लोग शहर के मंदिर में शादी करेंगे, फिर एक साथ राजी खुशी रहेंगे। आधी रात को मुनिया एक छोटे से बैग में चार साड़ी, कुछ गहने, बीस हज़ार रुपये, जिसे पेट काट काट के सौ पचास करके वो बचा लेती, वो रख लेती है। बस स्टैंड पे इंतज़ार कर रही थी मुनिया, लेकिन मनोहर का कुछ पता ही नहीं। दो घंटे के इंतज़ार के बाद मनोहर आता है। अरे कुछ ज़रूरी काम में फंस गया था, इसलिए देरी हो गई। चल बैठो मुनिया, चल बैठो, हम दोनों बैग में तुम्हारा बस ऊपर स्टैंड में रखवा देते हैं। ये कहते हुए लपक के उसका बैग ले लेता है। मुनिया बस की सीट में जाके बैठ जाती है। पंद्रह ही मिनट में बस खुल जाती है। बस के खुल जाने में मुनिया को होश आया कि मनोहर तो बस में चढ़ा ही नहीं है। अरे अरे बस रोको, मेरा आदमी छूट गया है। बस रुक जाती है। मुनिया बस से उतर के आसपास देखती है, इधर उधर भी जाती है, पर कहीं भी मनोहर नहीं दिखाई देता। हे भगवान, कहाँ चला गया? बदहवास सी खोजती हुई रही, पर वहाँ पे मनोहर होता तब तो मिलता। ओ मैडम, चलना है आपको? कंडक्टर झल्ला के बोला। नहीं भैया, अब मेरा बैग दे दो जरा, अब नहीं जा पाऊँगी। कंडक्टर बस की छत पे से चिल्लाकर बोलता है, अरे मैडम, यहाँ तो कोई बैग नहीं है, ठीक से देखो भाई। नहीं, यहाँ कोई सामान ही नहीं है, खाली है छत। समझ गई मुनिया कि मनोहर से ठगी जा चुकी थी। अब क्या करे, घर लौटे या मायके? नहीं नहीं, अपने ही घर चली जाती हूँ, ये तो नींद में होंगे, इनको क्या पता चलेगा। सो मुनिया घर आके चुपचाप सो जाती है। सुबह खाना खाते समय राम जी बोल पड़े, क्यों भाग गया ना मनोहर तुम्हें धोखा देकर? मुनिया को तो जैसे काटो तो खून नहीं, शर्मिंदगी से मुड़ी गाड़ लेती है। मुनिया डरी सहमी, अजी आपको कैसे पता चला? सब पता है मुझे। मनोहर गाँव की लड़कियों को बहला के फुसला के शादी का सब्जबाग दिखा के वैश्यालय में बेच देता है और इन्हीं पैसों से ऐश मौज करता है साला। तुम भी जाती थी ना उससे मिलने? मेरी नज़र रहती थी तुम पे। गनीमत है कि सीमा पार नहीं किया उसने, वरना वही गेहूँ के खेत में मार के उसे गाड़ देता। तुमको क्या लगता है कि मैं दारूबाज हूँ? अरे नहीं, थोड़ी सी थकान मिटाने के लिए पी लेता हूँ, आज से वो भी बंद, अपनी मुनिया के लिए। ये लो तुम्हारा बैग। मुनिया की आँखों से गंगा जमुना की धारा बह चली। अब धन्य है राम जी, मेरी इज्जत बचा ली, वरना आपको तो मुझे भी वो मनोहर मुझे भी वैश्या बना देता।
खैर, मुनिया को तो उसकी गलती का एहसास हो चुका था, पर आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।